नमस्कार दोस्तों, iqlevelacademy में आपका स्वागत है। आज आप लोग के साथ मैं इतिहास विषय के साथ जुड़ने वाला हूं। इसमें इतिहास विषय जुड़ने से पहले हम लोग इतिहास विषय का सिलेबस के बारे में हम लोग क्या करेंगे, समग्रता से अध्ययन करने का प्रयास करेंगे। चाहे आप आईएएस की तैयारी कर रहे हो या state PSC की तैयारी कर रहे हो। इस state PSC में हो गया आपका UPPSC, राजस्थान, BPSC, MPPSC या कोई भी अदर एग्जामिनेशन के जब आप तैयारी करते हो दोस्तों, तो वहाँ क्या होता है कि क्वेश्चन का जो पैटर्न होता है उसके बारे में हम लोग देखेंगे। तो जनरली दोस्तों जो क्वेश्चन पूछा जाता है यहाँ दो फॉर्म में पूछा जाता है। पहला फॉर्म को हम लोग बोलते हैं प्रीलिम्स, ठीक है, और दूसरा जो फॉर्म होता है मेंस, ठीक है। एक फॉर्म और होता है जो पर्सनालिटी टेस्ट बोलते हैं कि पर्सनालिटी के बारे में। तो प्रीलिम्स जब मेंस आप पढ़ लेते हो तो कहीं ना कहीं आप जो पर्सनालिटी टेस्ट है वो प्रीलिम्स और मेंस दोनों पर्सनालिटी टेस्ट को उभारने में आपको मदद करता है। तो दोस्तों आप लोग को सबसे पहले ये समझना होगा इतिहास विषय को समग्रता से किस प्रकार पढ़ा जाए। तो समग्रता से पढ़ने के लिए दोस्तों सबसे पहले हम लोग को ये जानना जरूरी होता है कि इतिहास विषय का सिलेबस क्या है, यानी उसका पाठ्यक्रम क्या है। तो सबसे पहले हम लोग ये समझने की कोशिश करेंगे दोस्तों कि इसका जो सिलेबस खास करके चाहे आईएएस के हो चाहे पीसीएस का हो, क्या डिजाइन किया गया, इसका क्या मॉड्यूल है, कौन कौन सा मॉड्यूल पढ़ते हैं, तो इसके बारे में हम लोग को तो बहुत शॉर्ट टर्म में देखेंगे ताकि चीजों को बोझिल ना हो पाए। तो ठीक है दोस्तों, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो पहला जो हम लोग टॉपिक पढ़ेंगे दोस्तों एंशिएंट history, जिसको हम लोग बोलते हैं प्राचीन भारत का इतिहास। दूसरा जो पढ़ेंगे दोस्तों मध्यकालीन भारत, इसको बोलते हैं मेडेवल history. उसके बाद पढ़ेंगे आधुनिक भारत, यानी आधुनिक भारत मॉडर्न history, जो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, खास करके जब पीटी हो चाहे मेंस हो, यहाँ से बहुत सारा क्वेश्चन पूछा जाता है। उसके बाद एक टॉपिक जुड़ा था यूपीएससी में, इंडिया आफ्टर इंडिपेंडेंट। बट यदि पीसीएस की बात करेंगे दोस्तों तो ये डायरेक्टली इनडायरेक्टली यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, चाहे पीटी हो चाहे मेंस हो, ठीक है। उसके बाद इट्स वेरी इंपॉर्टेंट खास करके आर्ट एंड कल्चर। तो आर्ट एंड कल्चर आईएएस के बारे, आईएएस के सिलेबस में इंपॉर्टेंट है, खास करके जब राजस्थान आर, आरएस या I R, R T S जब दोगे तो उसमें कहीं ना कहीं क्वेश्चन आपको बहुत ज़्यादा राजस्थान के कल्चर से पूछा जाता है। इसके बारे में कच्चे जो, जो Iqlevelacademy के उनके जो एक्सपर्ट द्वारा कराया जाएगा। अब बट कुछ जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो खास करके जो IAS पीसीएस लेवल का है वो मेरे द्वारा पढ़ाया जाएगा। उसके बाद आ जाता है आपका worldhistory. जब worldhistory की जब बात करते हैं दोस्तों, it is totally dependent on mains. ये मेंस पे क्वेश्चन पूछा जाता है जो कहीं ना कहीं आपको तैयारी में एक नया आधार देगा। दोस्तों मैं आपको एक बात बताता चलूं तो तैयारी के दरमियान HISTORY को समझना पढ़ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, उससे पहले क्या उसका सिलेबस क्या है। तो आज आप लोग के साथ जुड़ेंगे दोस्तों हम लोग एंशिएंट HISTORY के साथ। एंशिएंट HISTORY का मतलब ये हुआ दोस्तों कि हम लोग जो प्राचीन भारत के इतिहास पढ़ेंगे, खास करके IAS के लेकर या पीसीएस के लेकर, उसके बारे में कि कौन कौन से सिलेबस डिजाइन किया गया है, कौन कौन सा सिलेबस दिया गया, उसके बारे में हम लोग प्राचीन भारत के इतिहास के बारे में देखेंगे। इस इतिहास में चाहे IAS की बात करें, चाहे पीसीएस की बात करें, चाहे वनडे एग्जामिनेशन की बात करें, तो इसका क्या सिलेबस डिजाइन किया गया आयोग द्वारा, उसके बाद सबसे पहले हम लोग समग्रता से अध्ययन करेंगे ताकि हम लोग को भटकाव कम हो। सबसे बड़ी बात यहाँ ये होता है दोस्तों कि क्या नहीं पढ़ना चाहिए, क्या नहीं पढ़ना चाहिए, एक होता है क्या पढ़ना चाहिए, क्या पढ़ना चाहिए, बोथ आर डिफरेंस थिंग। देखो मार्केट में जब जाओगे, चाहे फोटोकॉपी की दुकान पे जाओगे, चाहे मार्केट में किताब लेने जाओगे, तो बहुत सारा आपको मटेरियल मिलेगा, बट यहाँ क्या करना है, आपको भटकना नहीं है। यदि यहाँ भटक जाओगे तो चीजें कहीं ना कहीं बिखर जाएगा। तो इस बिखराव को हम लोग मदद करते हैं आपको कि क्या क्या पढ़ना है, क्या क्या छोड़ना है, ये आप लोग को यहाँ हम लोग का इंपॉर्टेंस थोड़ा सा बढ़ जाता है, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं। तो आज जो हम लोग देखें, सबसे पहले देखें इसके जो सिलेबस एंशिएंट HISTORY का है, पहला जो हम लोग को आयोग द्वारा निर्धारित किया गया है उसको बोलते हैं दोस्तों प्री हिस्टोरिक पीरियड, यानी प्राग ऐतिहासिक काल। उसके बाद आ जाता है दोस्तों नवपाषाण काल, ठीक है। और उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट हड़प्पा, हड़प्पन सिविलाइजेशन, यानी हड़प्पा सभ्यता। उसके बाद आ जाता है आपका वैदिक काल या वैदिक पीरियड, एंड उसके बाद आता है मौर्य काल, एंड उसके बाद Jain and Buddhism, very very important most important things बन जाता है यहाँ बुद्धिज्म एंड जैनिज्म। उसके बाद आ जाता है मौर्य साम्राज्य, मौर्योत्तर काल एंड गुप्ता, यानी गुप्त काल इसको बोलते हैं हम लोग। उसके बाद Harsh, Harshvardhan and last and but not least जो साउथ इंडियन दक्षिण भारत का जो इतिहास के बारे में, खास करके दक्षिण भारत के राजवंश हो गया, संगम काल, चोल काल, इसके बारे में जो ग्यारह टॉपिक के बारे में टोटल पढ़ेंगे। अब दोस्तों यहाँ मोरल ऑफ द स्टोरी एक शॉर्ट टर्म की बात करेंगे दोस्तों दोस्तों तो यहाँ टोटल ग्यारह चैप्टर के साथ हम लोग एंशिएंट HISTORY को पढ़ेंगे। ये रहा मोटा मोटी आज का सिलेबस। कल से हम लोग क्लास स्टार्ट करेंगे प्राचीन भारत के इतिहास के साथ। तब तक आप लोग स्टडी आईक्यू पे बने रहें। यदि वीडियो पसंद आ रहा हो तो आप लोग Like करें, share करें, कमेंट के कमेंट करें। जहां कुछ चीजों को और लगता है अपडेट करने की आवश्यकता पड़ेगा और कुछ चीज ऐसे बच गई तो वहां थोड़ा सा आप लोग बताएंगे, ठीक है। तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, हेल्दी रहिए। नमस्कार।